दोस्तों स्वागत है आपका द एग्जाम पोर्टल में। कैसे चले आप लोग तैयारी? तो ये एक न्यूज़ है जो पिछले बार बीपीएससी के एग्ज़ाम में भी इसको नोटिफिकेशन में डाला गया था, तो उसके क्लेरिफिकेशन में चंचल कुमार जी जो सरकार के प्रधान सचिव हैं, उन्होंने इन इस को सभी विभागों में भेजा गया है। और ये जो बेसिकली लेटर निकाला गया है प्रतियोगी परीक्षाओं में बैठने के लिए अवसरों की सीमा के संबंध में है और ये अपडेटेड है, मतलब कल का है। तो इस पे बहुत सारे कन्फ्यूज़न है और बहुत लोगों को है कन्फ्यूज़न, तो हम लोगों को भी है क्योंकि हम लोग भी अभी भी एक छात्र के तौर पे हैं। तो इसका मीनिंग क्या है, तो पहले दो तीन चीज़ों पे ध्यान देने की ज़रूरत है। एक कि जो एज होता है, जैसे जनरल का एक होता है चालीस, उसके बाद सॉरी सैंतीस, फिर चालीस, फिर बयालीस, और उसके बाद उम्र सीमा के अंदर यदि आप किसी सरकार में, मतलब बिहार सरकार में आप सरकार के द्वारा नियुक्त कार्य में, मतलब आप सरकारी सेवक हैं तो आपको कुछ छूट मिलता है जो कि लगभग पाँच वर्षों का होता है, ठीक है। तो उस पीरियड में यदि आपको छूट मिला हुआ है पाँच साल का, तो उस पीरियड में आपको कितने बार एग्ज़ाम देना है सामान्यतः उस विषय में है। बीपीएससी के नोटिफिकेशन में इसको बहुत क्लियर नहीं किया गया था, लेकिन फिर से इसको क्लियर करने के लिए एक पत्र निकाला गया है। देखिए ये मेरे हिसाब से, मतलब मेरे हिसाब से नहीं, काफ़ी लोगों के हिसाब से इसमें 99% वही बात है जो मैं बता रहा हूँ। एक प्रतिशत हो सकता है कि गलत हो, ठीक है, और यदि वह गलत होता है तो समानता के अधिकार का हनन है। और यदि ये सब जो आयोग है बीपीएससी या फिर कोई आयोग, तो यूपीएससी पैटर्न को फॉलो करता है। तो यूपीएससी ने ना कभी कोई ऐसा नोटिस निकाला है और ना कुछ ऐसा प्रावधान किया है। मान लीजिए कि यदि कोई 21 वर्ष में यूपीएससी में किसी लोअर रैंक पे कोई कैंडिडेट सेलेक्ट हो जाता है, तो उसके पास मान लीजिए कि जनरल के इतर और कोई कैंडिडेट है तो उसको पाँच बार, छः बार, आठ बार देने का एग्ज़ाम देने का मतलब अनुमति है। तो एक बार निकाल लेता है तो क्या वो अगले तीन बार में एग्ज़ाम दे के ही उसको अपना रैंक इम्प्रूव करना होगा या फिर अच्छे रैंक पे जाना होगा? ऐसा कोई भी प्रावधान नहीं है यूपीएससी के द्वारा किया गया। तो ये लोग उसको फॉलो करते हैं। ये तो पहली बात हुई है। दूसरा, समानता के अधिकार का भी हनन है। तो इस पे मेरे हिसाब से ये जो लेटर है, किसी विभाग ने इसका क्लेरिफिकेशन के लिए प्रधान सचिव जो हैं उससे उन्होंने मांगा होगा, तो उन्होंने इस लेटर को उसके रिगार्डिंग जारी किया है, ठीक है। इसका तात्पर्य है, देखिए अंतिम में जो पंक्ति लिखा है कि उपयुक्त प्रावधान से स्पष्ट है कि आयोग द्वारा आयोजित की जाने वाली प्रतियोगिता परीक्षा में बैठने के लिए राज्य के सरकारी सेवकों के लिए राज्य सरकार की सेवा में आने के उपरांत यदि आप सेवा करते हैं तो तीन वर्ष के शायद सेवा के बाद आपको एक छूट मिलता है। तीन वर्ष कंटिन्यू यदि आप सरकारी सेवक रहते हैं तो आपको छूट के लिए आप एलिजिबल हो जाते हैं। तो मोस्टली मान लीजिए कि जो जॉब करते हैं वो सेवा के बाद उनको यदि रिटायर होते हैं तो उनको पाँच वर्षों का एक एज रिलैक्सेशन मिलता है। तो उस पाँच वर्ष में आपको तीन बार और एग्ज़ाम देना होगा। देखिए बीपीएससी का एग्ज़ाम तो वैसे होता नहीं है रेगुलर, लेकिन पाँच साल यदि कंटिन्यू पाँचों बार हुआ तो उस पीरियड में आप तीन बार ही एग्ज़ाम दे सकते हैं। और जिनका जॉब नहीं हुआ है तो वो मतलब जो बेरोजगार हैं उनके लिए कोई अवसरों की सीमा नहीं है, इसका मतलब यही है, ठीक है। एक और बीपीएससी वाला नोटिफिकेशन उसको मैं दिखाता हूँ। देखिए, ये उम्र सीमा को लेके किया गया है, न्यूनतम बीस वर्ष है और फिर अधिकतम सैंतीस है, चालीस है, बयालीस है, ठीक है। इसके नीचे इस पैरा में आप पढ़िएगा कि क्रमिक और प्रशासनिक सुधार विभाग जो लेटर है उसका क्लेरिफिकेशन है कि दस नौ दो हज़ार तीन के आलोक में इस परीक्षा में बैठने के लिए अवसरों की सीमा समाप्त कर दी गई है, परंतु सरकारी सेवकों के लिए निर्धारित अधिकतम तीन अवसरों की सीमा को लागू किया जाएगा, मतलब लागू रहेगा। उसके नीचे देखिए, इस चीज़ को पढ़ने की जरूरत है कि क्रमिक एवं प्रशासनिक सुधार विभाग के संकल्प ज्ञापांक तेईस चौहत्तर दिनांक दो हज़ार सात एवं पत्रांक इतना इतना दो हज़ार उन्नीस के आलोक में ऐसे सरकारी सेवक, बिहार सरकार के नियमित रूप से संयुक्त सरकारी सेवक जो तीन वर्षों की निरंतर सेवा पूर्ण कर चुके हों, को उच्चतर तीन वर्षों की सेवा पूर्ण कर चुके होते हैं, उनको यदि उच्चतर सर्विस में जाना होता है तो अधिकतम आयु सीमा में पाँच वर्षों का छूट है। तो यही है कि इस पाँच वर्ष में आपको तीन बार एग्जाम देना है। मतलब जैसे आयोग ने या फिर सरकार ने जब इसको एक कानून बनाया होगा तो एग्ज़ाम उन्होंने रखा होगा कि भाई हम हर साल एग्ज़ाम लेंगे, हर साल लेंगे, लेकिन एग्ज़ाम भले हर साल ना हो रहे हों, लेकिन नियम तो है ना कि हर साल लेना है। जो भी वैकेंसी साल के अंत में आती है उसको आयोग को सौंप दिया जाता है और आयोग एग्ज़ाम लेता है, लेकिन भले ऐसा नहीं हो तो इसलिए लिखा हुआ है कि तीन वर्षों की निरंतर सेवा कर चुके हैं उनको अधिकतम आयु में पाँच वर्षों का छूट मिलेगा और इस पाँच वर्षों में उनको तीन अटेम्प्ट देने होंगे जो सरकारी सेवक हैं अपने एज एक्सपायरी या मतलब जॉब पीरियड के दौरान जो उनका एज अंतिम हो जाता है। ये मेरे समझ से और बाकी लोग जो हैं जॉब में उनके हिसाब से भी यही होगा, हम लोगों ने पता किया है मतलब अपने स्तर पे। अब हो सकता है कुछ लोगों ने चंचल कुमार सर जो है उनको टैग किया है उनके ट्विटर अकाउंट पे, तो शायद कुछ ऐसा रिप्लाई आ जाए। बट मान लीजिए कि यूपीएससी इसको फॉलो नहीं करती है और यदि ये अगर ऐसा होता है तो समानता के अधिकार का भी हनन है, बहुत कुछ है। तो ये एक किसी विभाग को भेजा जाने वाला पत्र है जो सरकार के प्रधान सचिव के द्वारा भेजा गया है कि इसका मतलब होता है तीन अटेम्प्ट आफ्टर, मतलब इन पाँच वर्षों में जो अधिकतम उम्र सीमा होती है। तो इसको यही समझ समझा जाए और यही भी होना चाहिए, ठीक है। चलिए, जय हिंद।